Kameez का स्ट्रेट घेरा तो हर कोई fold कर लेता है, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब गोल घेरा बनाना हो। गोलाई वाला घेरा fold करते हुए सबसे कॉमन प्रॉब्लम ये आती है कि इसमें बल पड़ जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत सिंपल सा तरीका शेयर करने वाली हूँ गोल घेरे को fold करने का। और अगर आप इस तरीके से गोल घेरा fold करेंगे तो बिल्कुल भी बल नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पर ये वीडियो मैं सिर्फ डेमो के लिए बना रही हूँ। तो मैंने कपड़े के ऊपर गोल घेरा इस तरह से काट लिया और फिर हमें सिर्फ सिंगल fold करना है कपड़े को और इसकी किनारे किनारे पर सिलाई लगानी है। ये देखिए, बिल्कुल भी खींचना नहीं है कपड़े को सिलाई लगाते हुए। अब यहाँ पर आपको देखने में लग रहा होगा कि इसे fold करते हुए बल पड़ रहे हैं, लेकिन वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये बल अपने आप ही मिट जाएंगे। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा सा कपड़ा मैंने fold कर लिया है और अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था ना, इसे हमें इस तरह से काट देना है। ये देखिए, बिल्कुल सिलाई के साथ साथ हमें सारा फैब्रिक काट देना है इस तरह। तो सारा फैब्रिक काटने के बाद हमें इसको इस तरीके से सीधा करना है और अब हमें इसको अंदर की तरफ इस तरह से fold करना है। ये देखिए, अब हमें सिलाई सीधी तरफ से लगानी है इस तरह। कपड़े को fold करते जाना है, बिल्कुल हल्के हाथ से इसको टैप करते जाना है और बिल्कुल भी खींचना नहीं है, इस चीज़ का आपको ख़ास ध्यान रखना है। ये देखिए, अब गोलाई वाले हिस्से में सिलाई लगाते हुए हमें ख़ास ध्यान रखना है और बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से इसको टैप करते जाना है। ये देखिए, बहुत ही पेशेंस से छोटे-छोटा सेक्शन आपको fold करना है और स्टिच करना है। एक साथ लंबी सिलाई लगाने का मत सोचिएगा क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा बल पड़ सकते हैं घेरे में। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा मैं fold करती जा रही हूँ और सिलाई लगाती जा रही हूँ और साथ के साथ इसको टैप करना ना भूलिएगा। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि एक तो कपड़ा बहुत ज़्यादा fold नहीं करना और दूसरा कपड़े को खींच के सिलाई नहीं लगानी। बिल्कुल परफेक्ट घेरा fold हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर घेरे को मैंने fold कर दिया है और अभी इसके अंदर थोड़े बहुत बल आपको दिख रहे होंगे, लेकिन अभी हम इसको प्रेस करेंगे और ये बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा घेरा। तो कपड़े को हमें फैलाना है और सबसे पहले इसके ऊपर थोड़ा पानी स्प्रे करना है और फिर उसके ऊपर हमें प्रेस करनी है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से सिलाई सेट हो गई है प्रेस करने पर। इस घेरे पर प्रेस करने से पहले थोड़े बहुत बल इसलिए दिख रहे थे क्योंकि कितनी भी कोशिश करो हल्का सा कपड़ा तो स्ट्रेच हो ही जाता है सिलाई लगाते हुए।
लेकिन प्रेस करने पर ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए, अब इस तरीके से आप fold करेंगे ना तो आप पूरा सर्कल वाला कपड़ा भी बहुत इजीली fold कर पाएंगे और कोई बल नहीं आएंगे उसमें। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। और इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव stitching वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल Knotty Stitches को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस रेगुलरली मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.